Hello friends, welcome back to the channel. तो आज हम बनाएंगे बिना आटे और मैदे का पुआ और साथ ही हम बनाएंगे Jharkhand का फेमस dhuska. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी सूजी को भिगो दिया है थोड़े से पानी में और एक तरफ मैंने इसको रख दिया है और अब मैं dhuska की तैयारी करूँगी। तो मैंने मिक्सर जार में चावल और चने की दाल और थोड़े से उड़द की दाल जो रात को मैंने भिगोई थी उसको मैंने पीस लिया है। और इस बैटर में हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और आधा चम्मच जीरा। तो इसके लिए हम लेंगे एक कटोरी चावल, दो कटोरी दाल और थोड़े सा हम उड़द की दाल थोड़ी सी लेंगे और इसे हम चार घंटे के लिए भिगोएंगे। और जब भीग जाए तो उसके बाद हमें इसे पीस लेना है। तो ये देखिए बैटर में मैंने थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दिया है। बैटर हमारा थोड़ा सा गाढ़ा है इसलिए मैं इसमें दो तीन चम्मच पानी ऐड करूँगी। ये देखिए अब हमारा परफेक्ट बैटर बनकर बिल्कुल रेडी है। तो इसको हम ढक के रख देंगे एक साइड में थोड़ा रेस्ट करने के लिए। और अब पुआ की तरफ आते हैं। तो ये देखिए सूजी हमारी भीग गई है, इसे हमें आधे से एक घंटे के लिए भिगोना है। तो मैं इसमें अब थोड़ी सी दही और दूध दोनों को मिक्स करके इसमें ऐड कर दूंगी, इसे थोड़ा सा पतला करने के लिए। दही से इसे एक अच्छा सा खटा, थोड़ी सी खटास मिलेगी, जैसे जलेबी वगैरह का टेस्ट आता है ना वैसा टेस्ट आएगा इसका। और दूध से इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है और क्रीमीनेस भी बहुत अच्छे से बन जाती है। तो ये देखिए बैटर हमारा बिल्कुल अच्छे से रेडी है। बहुत पतला हमें नहीं करना है, थोड़ा सा हमें गाढ़ा ही रखना है। इसे भी हम थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने रखेंगे, थोड़ा और अच्छे से मिक्स हो जाए। तो सबसे पहले मैंने dhuska के लिए कढ़ाई चढ़ा दिया है, ये लोहे की कढ़ाई है और इसमें मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है। इसे हम अच्छे से गर्म करेंगे। मैं मस्टर्ड ऑयल में ही dhuska बनाती हूँ, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहें तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। जब ऑयल गर्म हो जाए तो हमें जो फ्लेम है वो सिम करना है और तब हम इसमें बैटर डालेंगे। और बैटर डालने के बाद हम थोड़ा सा फ्लेम को बढ़ा देंगे और तब हमारा जो dhuska है वो धीरे धीरे अच्छे से फूल जाता है। ये बहुत अच्छे से पूड़ी जैसा फूलता है। ये देखिए मैं ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ ताकि ये अच्छे से बिल्कुल पूड़ी की तरह फूल जाए। और ये देखिए किस तरह से ये बिल्कुल ऊपर आ गया है फूल कर। तो जब ये आपका इस तरह से फूलने लगे तब समझिए आपका बैटर बिल्कुल सही है। और ये मैं दशहरे के दिन मैंने ये सब बनाया था, तो ये वीडियो भी उसी दिन की है। तो dhuska हमारा बनके रेडी है।
और अब यहाँ पे जो मैंने सूजी भिगोया था उसमें मैं डाल रही हूँ थ्री फोर्थ कप ऑफ़ चीनी। ये ब्राउन शुगर मैं ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल शुगर भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ब्राउन शुगर थोड़ा ज़्यादा लगता है तो इसलिए मैंने थोड़ा सा स्वाद अनुसार अपना डाला है। और आप अगर नॉर्मल शुगर डालेंगे तो अपने हिसाब से ही डालें। ये dhuska बन रहा है हमारा एक तरफ। और इसमें मैंने एक चम्मच सौंफ डाल दिया है और आधी कटोरी मैंने इसमें डाल दिया है काजू। अब ये लोहे का पैन मैंने रख लिया है, फ्राइंग पैन, इसमें मैं घी ऐड करूँगी। मीठा अगर आप घी में बनाएं तो बहुत ही डिलीशियस बनता है। और मैंने इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाला है। तो हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है। अब हम इस बड़े चम्मच से फ्लैट तवा में आप डालेंगे, फ्लैट पैन में तो बहुत अच्छा पुआ बनता है। तो इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा बैटर डालेंगे और इस पैन में आराम से तीन पुआ एक बार में निकल जाएगा। तो मैं थोड़ा-थोड़ा करके तीन डालूँगी। पहले हम अच्छे से घी को गर्म कर लेंगे और फ्लेम को थोड़ा सा स्लो करके तब हम इसमें बैटर डालेंगे। उसके बाद अब मैं फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा दूँगी। जब साइड्स आपके ब्राउन होने लगे तब इसे हमें पलट देना है। ये देखिए मैंने पलट दिया है एक मिनट के बाद। मुझे क्रिस्पी पसंद है इसलिए मैं थोड़ा क्रिस्पी बनाऊंगी। अगर आपको क्रिस्पी नहीं पसंद है तो आप इतने में भी आप पुआ को निकाल सकते हैं। मैं पर मैं थोड़ा और इसे क्रिस्प करूँगी, एक मिनट तक और पकाऊंगी मैं इसे। ये देखिए हमारा क्रिस्पी पुआ बनकर रेडी है। तो हम दो तीन और निकाल लेंगे, उसके बाद हम इसे करेंगे सर्व। तो मैंने अब इसे निकाल लिया है क्रिस्पी क्रिस्पी पुआ और इसे सर्व कर रही हूँ मैं थोड़े से काजू के टुकड़ों के साथ। तो बताइएगा कि आपको ये रेसिपीज़ आज कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.